Hello guys, welcome back in my channel. आज हम बनाएँगे market style dry dry powder घर पर। जैसे आपने दिखाए होंगे ना, कुरकुरे में होते हैं, लेज़ में होते हैं, चिप्स में होते हैं, टैंगी टमाटो, लेमन चिली और पेरी पेरी इमली सीजनिंग। तो आज हम वही पाउडर बनाएँगे घर पर बिना किसी झंझट की। तो आज हम बनाएँगे घर पर टमाटो पाउडर, लेमन पाउडर और इमली पाउडर, जिसे हम किसी भी कुरकुरे, चिप्स, मसाले वगैरह वगैरह पर कोई भी टेस्ट, कुछ भी टेस्ट देने के लिए कोई भी सीजनिंग या ड्राई पाउडर का यूज़ कर लेंगे। और गर्मियों में बनाएँगे लेमन शिकंजमी झट से। दो चम्मच लेमन पाउडर के डालो पानी में, नमक, चीनी और पुदीना डालकर उसको मिला लो। सबसे सबसे पहले बनाते हैं हम टमाटो ड्राई पाउडर। इसके लिए मैंने फ्रेश एक किलो ताज़ा टमाटर धोकर ले लिए हैं और इनको मैं चॉपिंग बोर्ड पे बहुत पतले पतले स्लाइसिस में काट लूँगी। हमने इतने पतले रखने हैं जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि अगर ये ज़्यादा मोटे होंगे तो सूखने में ज़्यादा ही टाइम लेंगे, तो इसलिए हम इनके पतले स्लाइसिस ही काटेंगे। ऐसा करके मैंने पूरे एक किलो टमाटर काट लिए हैं। अब मैं यहाँ पर तारों वाली ट्रे का यूज़ करूँगी। तारों वाली ट्रे का यूज़ मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि जिस टाइम हम इसके ऊपर लगाएँगे ना स्लाइसिस, तो ये ऊपर से भी सूख जाएँगे और नीचे से भी, और ये किसी भी चीज़ पर चिपकेंगे भी नहीं। तो मैं इनको धूप में तीन और चार दिन सुखाऊँगी। तीन और चार दिन सुखाने के बाद ये देखिए, ये बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं। मैं आपको एक तोड़ के भी दिखा सकती हूँ। ये देखो, ये बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं। अब हम इनको डाल लेंगे एक मिक्सर ग्राइंडर जार में और इनका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब मैंने इनको अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। ये देखिए, ये पाउडर अच्छे से ब्लेंड हो गया है। अब हम इसको छान लेंगे। ये टमाटर का पाउडर लगभग छः महीने तक ख़राब नहीं होगा। आप इसको एयरटाइट कंटेनर में रखिए। लीजिए, हमारा परफेक्ट होम टमाटो पाउडर तैयार है। अब इससे बनाएँगे हम टैंगी फ्लेवर। तो सबसे पहले ले लीजिए दो टेबलस्पून टमाटो पाउडर। ये बहुत खट्टा खट्टा टेस्टी लगता है। अब हम डालेंगे इसके अंदर कश्मीरी रेड चिली पाउडर एक टेबलस्पून, सल्ट आधा टीस्पून, और वो भी आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हो, one teaspoon sugar, black pepper आधा टीस्पून, गार्लिक पाउडर आधा टीस्पून, जिंजर पाउडर आधा टीस्पून।
लौंग पाउडर हल्का सा, इलायची पाउडर आधे से भी आधा और इसको अच्छे से कर लेंगे हम मिक्स। ये हमारा टैंगी फ्लेवर तैयार हो गया है। अभी मैं आपको इन पे चिप्स चिप्स के ऊपर इसको लगा के दिखा रही हूँ। ये हो गया हमारा टैंगी फ्लेवर तैयार। अब ले लीजिए चिप्स, ये मैंने सादे चिप्स लिए हैं और इन पर मैं इसको कोट कर दूँगी। इसको अच्छे से स्प्रिंकल करने के बाद इसको टोस्ट कर लीजिए और ये हो गया हमारा टैंगी फ्लेवर्ड चिप्स तैयार। अब हम बनाएँगे लेमन पाउडर। तो एक किलो लेमन ले लीजिए। अब चॉपिंग बोर्ड पे हम इसके भी पतले पतले स्लाइसेस काट लेंगे। और इसमें से सीड्स रिमूव कर देंगे ताकि इसके अंदर कड़वापन ना आ जाए। ऐसे ही हम सारे लेमन्स को काट लेंगे और इनको भी एक वायर ट्रे पे सुखाएँगे। जितनी भी रस वाली चीज़ होती है, हमें इसे वायर ट्रे पे ही सुखाना होता है। हम इसको तीन से चार दिन के लिए सुखाएँगे। देखिए, चार दिन बाद ये अच्छे से सूख चुके हैं। मैं अभी आपको इसका छिलका उतार के दिखाती हूँ। देखिए, बीच में से भी टूट रहे हैं और छिलका भी इसका इजीली निकल जाएगा। ये सिर्फ मैं इसका छिलका दिखा दिखा रही हूँ आपको उतार के, बल्कि आपके लिए छिलके नहीं उतारने हैं, क्योंकि जिस टाइम हम इनको ब्लेंड करेंगे ना तो छानते हुए छिलके अपने आप ऊपर छलनी में आ जाएँगे। तो ग्राइंडर जार में डाल के इनको कर लेंगे हम ब्लेंड। अब हमने कर लिया इनको अच्छे से ब्लेंड और ब्लेंड करने के बाद हमें मिल गया है इसका फाइन सा पाउडर। अब हम इसको भी छान लेंगे। ये हमें परफेक्ट लेमन पाउडर मिल गया है। तो अभी हम बनाएँगे इससे लेमन चिली सीजनिंग। इसके लिए हम डालेंगे एक टेबलस्पून कश्मीरी रेड मिर्च, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और एक टेबलस्पून लेमन पाउडर।
Sugar half teaspoon, garlic powder half teaspoon, onion powder half teaspoon, ginger powder half teaspoon और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हो गए हैं हमारे अच्छे से मिक्स। ये हमारी लेमन चिली सीजनिंग हो गई है तैयार। अब मैं फिर से ले लूँगी सादे चिप्स और इनको मैं टेस्ट दूँगी लेमन चिली सीजनिंग का और इन पर स्प्रिंकल करने के बाद इस मसाले को अच्छे से टोस्ट कर लीजिए। लीजिए हमारे लेमन चिली सीजनिंग चिप्स तैयार है। अब हम बनाएँगे टमैरिंड सीजनिंग। इसके लिए हम लेंगे आधा किलो सूखी इमली और इसको एक प्लेट में डालकर तीन चार दिन तक धूप में सुखा लेंगे। ऐसे इसको फैला लीजिए ताकि धूप अच्छे से लग जाए और इसको पाँच से छः दिन या तीन चार दिन ये धूप पे डिपेंड करता है कि धूप कैसी है, आप इसको सुखा लीजिए। मेरी इमली को सूखने में लगभग छः दिन लगे हैं क्योंकि धूप कम आती है और ये अच्छे से सूख चुकी है। अब हम इसको भी एक ग्राइंडर जार में डालकर ब्लेंड कर लेंगे और इसका फाइन सा पाउडर तैयार कर लेंगे। लीजिए, हमारी इमली हो गई है ब्लेंड। ढक्कन रिमूव करने के बाद ऐसा पेस्ट निकला है। इस पाउडर को भी हम छान लेंगे। लीजिए, हमें घर पर इमली पाउडर भी हमारा तैयार हो चुका है। तो अब हम बनाएँगे इससे पेरी पेरी सीजनिंग। इसके लिए हम मैं लूँगी एक tablespoon Kashmiri red chilli powder, half tablespoon नमक, black pepper half table, half teaspoon, एक टीस्पून इमली पाउडर। इमली थोड़ी खट्टी होती है ना, इसलिए इसका एक टीस्पून ही यूज़ करेंगे हम। Sugar half teaspoon, garlic powder half teaspoon, onion powder half teaspoon, oregano powder half teaspoon और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लीजिए, ये हमारी पेरी पेरी सीजनिंग तैयार है।
अब फिर से हम लेंगे सादे चिप्स और इस पर पेरी पेरी सीजनिंग को कर देंगे स्प्रिंकल और इसको अच्छे से कर लेंगे टोस ताकि हमारी ये सीजनिंग हर चिप्स पे कोट हो जाए। If you like my recipes तो please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.